I P L समेत वर्ल्ड की अलग अलग टी ट्वेंटी लीग में अपनी स्पिन से खुद की और नेपाल क्रिकेट की पहचान बनाने वाले नेपाल क्रिकेट टीम के कप्तान संदीप लामिछाने इन दिनों सुर्खियों में छाए हुए हैं। लेकिन इस बार इनकी चर्चा क्रिकेट की वजह से नहीं हो रही है। दरअसल लामिछाने पर सत्रह साल की लड़की ने रेप का आरोप लगाया है। अब इस मामले में इनके खिलाफ Arrest warrant जारी किया गया है। वहीं गिरफ्तारी वारंट जारी होने के बाद नेपाल क्रिकेट संघ ने लामिछाने को नेशनल टीम से सस्पेंड भी कर दिया है। इस संबंध में कैन ने प्रेस रिलीज भी जारी की है। पीड़ित लड़की ने आरोप लगाया था कि संदीप लामिछाने ने काठमांडू के एक होटल में उसका रेप किया। लड़की ने क्रिकेटर के खिलाफ रिपोर्ट भी दर्ज करवाई थी। इस पूरे मामले में संदीप लामिछाने ने खुद को बेकसूर बताया है। उन्होंने कहा कि मैं इन सभी बेबुनियादी आरोपों का सामना करने के लिए तैयार हूं। संदीप इस समय कैरिबियाई प्रीमियर लीग सी पी एल में खेल रहे हैं। उन्होंने दो हज़ार अठारह में I P L में कदम रखा था। ये नेपाल के पहले खिलाड़ी हैं जिन्होंने I P L खेला है।